Hello friends, study with krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। आज की इस क्लास का हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश में वन्य जीव, wildlife के विषय में हम जानेंगे। देखिए, वन और वन्य जीव से संबंधित प्रावधान हमारे संविधान में भी किए गए हैं, तो आप कमेंट करके बताएं कि वनों से रिलेटेड और वन्य जीवों के संरक्षण से रिलेटेड अगर कोई प्रावधान हमारे संविधान में किया गया है तो वो मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। कमेंट करके आप बताएं कि वो किस आर्टिकल से या संविधान के किस भाग से रिलेटेड हैं वो चीज़ें। फ्रेंड्स, हम संविधान में तीन प्रकार की सूचियाँ पढ़ते हैं। संघ सूची, जिसमें हम जानते हैं कि उनमें जो विषय रखे गए हैं उस पर संघ सरकार नियम कानून बनाती है। दूसरी है राज्य सूची, उसमें जो विषय रखे गए हैं उस पर राज्य सरकार कानून बनाती है। और तीसरी सूची है समवर्ती सूची, जिस पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें जो हैं कानून बना सकती हैं। हालांकि अगर केंद्र सरकार कोई कानून बनाती है तो वह प्रभावी रहता है। तो हम ये चीज़ जिक्र इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हम वन्य जीव की बात करने जा रहे हैं। तो देखिए, वन और वन्य जीव दो चीज़ें हैं। देखिए, वन एवं वन्य जीव, वन्य जीव ये दो टॉपिक हैं, फॉरेस्ट और wildlife. ये हमारे संविधान की किस सूची में ये विषय हैं, यानी इस पे कानून बनाने का हक किसे है। तो देखिए, पहले ये दोनों टॉपिक राज्य सूची का विषय थे, पहले ये राज्य सूची का विषय थे। ये प्रश्न आपसे पूछा भी जा सकता है। और बाद में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट यानी बयालीसवें संविधान संशोधन में इनको बदल दिया गया। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा इन्हें समवर्ती सूची में रखा गया। तो अगर वर्तमान में आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि वन और वन्य जीव ये टॉपिक किस सूची में है, तो ये है समवर्ती सूची में। और जो विषय समवर्ती सूची में होते हैं उसका मतलब क्या होता है कि इन विषयों पर केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं। तो केंद्र और राज्य दोनों सरकारें कानून बना सकती हैं, हालांकि केंद्र का कानून जो होगा वो प्रभावी रहेगा राज्य के कानून पे। तो ये एक प्रश्न तो पूछा भी जाता है और पूछा जा सकता है कि वन और वन्य जीव। तो हम आज की क्लास में हम उत्तर प्रदेश के वन्य जीव पर बात करेंगे। पहले हम वन्य जीव को पढ़ेंगे, बाद में हम वनों पर भी चर्चा करेंगे कि उत्तर प्रदेश में वन कौन-कौन से हैं, कहाँ पे हैं। तो वन्य जीव का मतलब क्या है? वन्य जीव का मतलब है वन में रहने वाले जीव, जैसे शेर है, भालू है, तेंदुआ है, हिरन है, ये सब क्या है, उदबिलाव है, ये सब वन्य जीव हैं। इसमें पशु तो आते ही हैं, पक्षी भी हैं, बहुत सारे पक्षी भी हैं। तो भारत में आप देखोगे कि पशुओं को संरक्षित करने के लिए, पक्षियों को संरक्षित करने के लिए और वनों को भी संरक्षित करने के लिए कई अधिनियम भी लाए गए। वनों को संरक्षित करने के लिए वन संरक्षण अधिनियम लाया गया, वन्य जीवों को संरक्षित करने के लिए वन्य जीव सुरक्षा जो अधिनियम है वो लाया गया। तो दोनों अधिनियम भी आपसे पूछ लिए जाते हैं कि वन के संरक्षण के लिए जो अधिनियम है वो कब लाया गया। तो देखिए, एक अधिनियम इम्पोर्टेंट है, वन संरक्षण अधिनियम, वन संरक्षण अधिनियम, और इससे पहले वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लाया गया। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम ये लाया गया 1972 में, और वन संरक्षण अधिनियम 1980 में लाया गया। और वन संरक्षण अधिनियम के विषय में हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके आधार पर वनों को संरक्षित किया जाता है और वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के आधार पर जो है प्रावधान किए गए हैं कि हम वन्य जीवों की सुरक्षा कैसे करें, किस प्रकार से उनको सुरक्षित करें। अब देखिए, वन और वन्य जीव दोनों ही हमारे जीवन के लिए महत्वपूर्ण अंग हैं, हमारे पारिस्थितिकी तंत्र का भाग हैं। अगर ये सर्वाइव नहीं करेंगे तो मानव जीवन भी खतरे में पड़ जाएगा। इसीलिए इनकी सुरक्षा आवश्यक है और इसी को देखते हुए सरकार और विश्व की सरकारें दोनों ही प्रयासरत रहते हैं। विश्व स्तर पे भी बहुत सारे प्रयास किए जाते हैं और राष्ट्रीय स्तर पे भी किए जाते हैं। उसी तरह राज्य स्तर पर भी बहुत से प्रयास किए जाते हैं, क्योंकि हमारे देश में वन और वन्य जीव टॉपिक है समवर्ती सूची में, यानी भारत सरकार भी इनके लिए काम करेगी और राज्य सरकार भी काम करेगी और मिल करके भी काम करेंगे। तो हम टॉपिक जो आज डिस्कस करेंगे उसमें हम देखेंगे उत्तर प्रदेश में कौन कौन से वन्य जीव संरक्षण के लिए क्रियाकलाप हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, यहाँ पे राष्ट्रीय पार्क कौन से हैं, चिड़ियाघर कौन से हैं, या अन्य वन्यों के लिए, वन्य जीवों के लिए क्या विहार हैं, पक्षियों के लिए क्या हैं, तो उन सब पे बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। अब प्रश्नों के प्रकार यहाँ पर किस प्रकार के हो सकते हैं, यहाँ पर आपको सीधे सीधे जो उत्तर प्रदेश में जो संरक्षण स्थल हैं, यानी कोई चिड़ियाघर है, चिड़ियाघर भी संरक्षण स्थल है, और आ, कोई नेशनल पार्क है, कोई टाइगर रिजर्व है, कोई पक्षी विहार है, अभयारण्य है, या वन्य जीवों के लिए जो भी कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं, जैसे कि एलिफेंट प्रोजेक्ट है, डॉल्फिन प्रोजेक्ट है, टाइगर प्रोजेक्ट है, तो उनसे रिलेटेड उत्तर प्रदेश में जो संचालित की जा रही योजनाएं उन पे आपको सीधे क्वेश्चन दिए जा सकते हैं। ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाते हैं और बाद में आपको लिखने के लिए long type question mains exam में दिए जा सकते हैं। तो चलिए इस टॉपिक पे हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश में वन्य जीव। ये दोनों डेट्स आप याद रखेंगे। एक और चीज़ याद रखें कि देश में प्रथम, देखिए देश में प्रथम, ये पॉइंट नोट कर लें, देश में प्रथम वन्य जीव परिरक्षण संगठन की स्थापना 1956 में की गई थी और ये उत्तर प्रदेश में की गई थी। तो एक पॉइंट आपको ये याद रखना है कि उत्तर प्रदेश में ही सबसे पहले प्रथम वन्य जीव परिरक्षण संगठन की स्थापना की गई थी। अब जो है इसके लिए जो केंद्रीय संस्था है, जो भारत की सबसे बड़ी संस्था है, जो ये पूरा कार्य देखती है संरक्षण का, वो है भारतीय वन्य जीव बोर्ड। ये सर्वोच्च संस्था है। यही जो है सभी वन्य जीवों के संरक्षण से संबंधित सभी कार्य कौन देखता है, वो है भारतीय वन्य जीव बोर्ड। और इसका जो अध्यक्ष है वो कौन होता है? अध्यक्ष जो है प्राइम मिनिस्टर होता है। इस बोर्ड का अध्यक्ष प्राइम मिनिस्टर होता है। तो ये केंद्रीय संस्था है, यानी पूरे भारत के लिए है। तो पूरे भारत के लिए है तो उत्तर प्रदेश के भी वन्य जीवों के संरक्षण से संबंधित जो मामले हैं वो उसका कौन करता है रखरखाव पूरा, वो वन्य भारतीय वन्य जीव बोर्ड करता है। ये बोर्ड है और इसके अध्यक्ष जो है वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो ये दो पॉइंट आपको याद रखेंगे। और ये भी जो है प्रथम वन्य जीव संरक्षण संस्थान उत्तर प्रदेश से ही शुरुआत किया गया था उन्नीस सौ छप्पन में। अब यहाँ पर हमको उत्तर प्रदेश में क्या-क्या चीज़ें देखनी है। देखिए, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट की अगर सरकारी वेबसाइट पे जा कर के देखेंगे तो वहाँ पर आपको कुछ डाटा मिलेंगे। वो डाटा ये है कि भारत, उत्तर प्रदेश में कितने राष्ट्रीय पार्क हैं, तो राष्ट्रीय पार्कों की संख्या उत्तर प्रदेश में सिर्फ एक है। अगर हम ये सर्च करेंगे कि उत्तर प्रदेश में कितने टाइगर रिजर्व्स हैं, तो उनकी संख्या वर्तमान में चार हो गई है, वो भी हम देखेंगे। चिड़ियाघर कौन-कौन से हैं? मुख्य चिड़ियाघर की श्रेणी दो हैं, बड़े चिड़ियाघर और छोटे चिड़ियाघर। तो वो भी आपसे पूछे जाते हैं प्रश्न में, कहाँ पर कौन सा है। और इसके बाद पूछे जाते हैं कि उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से वन्य जीव विहार हैं और पक्षी विहार हैं। वन्य जीव विहार में पशुओं से संबंधित संरक्षण है और पक्षी विहार में स्पेशली पक्षियों, लेकिन आप कैटेगराइज नहीं कर सकते हैं। अगर आप ये नहीं कह सकते हैं कि कोई पक्षी विहार है तो वहाँ कोई वन अन्य जीव नहीं होगा, ऐसा नहीं होता है। प्राकृतिक जो संरक्षण केंद्र होते हैं वहाँ पे सब कुछ हो सकता है, लेकिन पक्षी विहार जिसको कहा जाता है जहाँ पे मैक्सिमम प्रयास पक्षियों के लिए हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि वहाँ हिरण नहीं होंगे या वहाँ पे उदबिलाव नहीं होगा, होगा वहाँ भी होगा, लेकिन स्पेशली वो किस पे फोकस्ड है, पक्षियों पर है। और जो वन्य जीव विहार होते हैं उसमें पक्षी भी हो सकते हैं, अन्य वन्य जीव भी हो सकते हैं। तो जो गवर्नमेंट की साइट है उस पर स्पष्ट विभाजन नहीं है कि कितने पक्षी विहार हैं या कितने वन्य जीव हैं, वो मिक्सअप है। लेकिन इससे हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें ये जानना है कि टोटल पक्षी विहार और वन्य जीव विहार उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से हैं, वो डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। टाइगर रिजर्व्स की संख्या चार हो गई है, राष्ट्रीय पार्क जो है वो अभी भी एक है, और जो राष्ट्रीय पार्क है वही टाइगर रिजर्व में भी कन्वर्ट किया गया है। तो उसको हम देखेंगे उत्तर प्रदेश के संदर्भ में। तो आइए बात करते हैं सबसे पहले राष्ट्रीय पार्क के विषय में। ये पॉइंट आप याद रखिएगा कि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। ये ये बयालीसवां संविधान संशोधन कब हुआ था? 1976 में।
बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहा जाता है, यानी बहुत सारी चीज़ों को एक ही बार में संविधान में संशोधित कर दिया गया था। तो इतने सारे पॉइंट थे कि वो एक छोटा मोटा अलग से संविधान है। तो सबसे पहले हम क्या देखने वाले हैं? नेशनल पार्क, राष्ट्रीय पार्क। सबसे पहले हम देखेंगे राष्ट्रीय पार्क। उत्तर प्रदेश में एक राष्ट्रीय पार्क है और वो है दुधवा राष्ट्रीय पार्क। दुधवा राष्ट्रीय पार्क जो है वो लखीमपुर ज़िले में है, लखीमपुर जिला। दुधवा राष्ट्रीय पार्क एकमात्र अकेला पार्क है उत्तर प्रदेश में जो कि लखीमपुर ज़िले में स्थित है। ये जो राष्ट्रीय पार्क है उन्नीस सौ अट्ठावन में ये पार्क की स्थापना की गई थी। देखिए, दुधवा नेशनल पार्क जो है वो उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना हुई थी, लेकिन ये शुरुआत में राष्ट्रीय पार्क नहीं था। राष्ट्रीय पार्क इसको बाद में 1977 में बनाया गया। 1977 में इसे क्या बना दिया गया? नेशनल पार्क बना दिया गया, राष्ट्रीय पार्क घोषित कर दिया गया, घोषित। और बाद में इसमें उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में इसे टाइगर रिजर्व बनाया गया, टाइगर रिजर्व बनाया गया। यानी कि यही यूपी का पहला टाइगर रिजर्व भी है। यानी ये क्या हो गया? यूपी का प्रथम टाइगर रिजर्व है ये। यानी कि ये नेशनल पार्क भी है और यही टाइगर रिजर्व भी है। तो नेशनल पार्क कहाँ है? अगर आपसे पूछा जाए कि दुधवा नेशनल पार्क कहाँ है तो आप कहोगे लखीमपुर डिस्ट्रिक्ट में है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि दुधवा टाइगर रिजर्व कहाँ है तो फिर इसमें जो है एक जिला और शामिल हो जाएगा, वो शामिल हो जाएगा लखीमपुर और बहराइच। क्योंकि टाइगर रिजर्व जब इसको बनाया गया तो इसमें कुछ क्षेत्र और शामिल किया गया है, ध्यान दीजिएगा। तो कुछ क्षेत्र शामिल करके तब इसको टाइगर रिजर्व बनाया गया है। तो वो क्षेत्र कौन सा है? किशुनपुर वन्य जीव विहार और कतरनिया घाट वन्य जीव विहार इसमें शामिल किया गया। तो आप लिख लें किशुनपुर, किशुनपुर वन्य जीव विहार एवं कतरनिया घाट, कतरनिया घाट ये बहराइच में है, वन्य जीव विहार, किशुनपुर वन्य जीव विहार और कतरनिया घाट वन्य जीव विहार को शामिल करके इसमें शामिल किया गया, शामिल करके दुधवा टाइगर रिजर्व बनाया गया। इसमें, इसमें यानी दुधवा राष्ट्रीय पार्क में क्या चीज़ें और शामिल की गई? किशुनपुर वन्य जीव विहार, ये दो हैं, आप याद रखिएगा, किशुनपुर वन्य जीव विहार और कतरनिया घाट वन्य जीव विहार। तो इस समय जो टाइगर रिजर्व बनाया गया तो ये हो गया लखीमपुर प्लस बहराइच जिला, क्योंकि कतरनिया घाट वगैरह ये सब कहाँ, ये बहराइच में पड़ते हैं। तो दो जिले में इसका विस्तार है टाइगर रिजर्व का, और यही उत्तर प्रदेश का पहला टाइगर रिजर्व बना। तो हमने राष्ट्रीय पार्क की बात कर ली। राष्ट्रीय पार्क जब पूछा जाए उत्तर प्रदेश में तो केवल एक है दुधवा राष्ट्रीय पार्क, और इसी को हम दुधवा टाइगर रिजर्व भी कहते हैं, जब इसमें मिला देते हैं किशनपुर वन्य जीव विहार और कतरनिया घाट वन्य जीव विहार। सिंपल है, इजी। अब आइए बात करें, जब हम टाइगर रिजर्व पे आ गए, राष्ट्रीय पार्क और है नहीं उत्तर प्रदेश में, तो टाइगर रिजर्व क्या होते हैं? टाइगर रिजर्व जो है भारत में जो टाइगर प्रोजेक्ट चलाया गया, जिसके तहत टाइगर्स को संरक्षित करने की योजनाएं चलाई जा रही हैं, उसके तहत स्पेशली टाइगर को फोकस करके जो बनाए जाते हैं संरक्षण केंद्र, उनको टाइगर रिजर्व कहा जाता है। वहाँ पे टाइगर्स के लिए पूरा फोकस रहता है सब कुछ। तो टाइगर रिजर्व है उत्तर प्रदेश में, संख्या है चार, जिसमें तीन टाइगर रिजर्व्स प्लस एक जो है वो जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है उसका बफर जोन है, आजमगढ़ में पड़ता है। आजमगढ़ जिला नहीं, आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में जगह है, वहाँ पे उसका बफर जोन है, उसमें रिजर्व बनाया गया। तो आजमगढ़ को शामिल करके चार टाइगर रिजर्व हो जाते हैं। तो उन चार के नाम क्या हैं आप जानें। राष्ट्रीय पार्क आपने लिख लिया, लखीमपुर में है राष्ट्रीय पार्क ये। अब आइए देखें टाइगर रिजर्व। यूपी में कुल चार टाइगर रिजर्व हैं। कौन कौन से चार हैं देखिए, पहला है फर्स्ट, पहला तो हमने अभी आपको बताया Dudhwa, Dudhwa tiger reserve. Dudhwa tiger reserve कहाँ है? लखीमपुर खीरी और बहराइच में। लखीमपुर प्लस बहराइच, इस पे हम अभी आपको बताएं पीछे। दूसरा जो टाइगर रिजर्व है वो पीलीभीत में पड़ता है, पीलीभीत और निकट में शाहजहांपुर में, तो उसको कहते हैं पीलीभीत टाइगर रिजर्व। पीलीभीत टाइगर रिजर्व ये कहाँ पड़ेगा? ये पीलीभीत डिस्ट्रिक्ट में है, पीलीभीत प्लस शाहजहांपुर, शाहजहांपुर ये है। और तीसरा टाइगर रिजर्व जो है ये है रानीपुर, रानीपुर टाइगर रिजर्व, और ये पड़ता है चित्रकूट में, चित्रकूट। और इसे ये बुंदेलखंड का पहला टाइगर रिजर्व है, यानी बुंदेलखंड में ये पड़ता है, बुंदेलखंड क्षेत्र का प्रथम टाइगर रिजर्व है ये। बुंदेलखंड का प्रथम टाइगर रिजर्व कौन सा है? वो है उत्तर प्रदेश का रानीपुर टाइगर रिजर्व, जो चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। तो तीन तो ये है प्योर जो उत्तर प्रदेश में टोटली है। अब एक और है जो बफर जोन में है, यानी कि जो नेशनल पार्क होता है उसका एक बफर जोन होता है। जैसे एक तो कोर जोन होता है, जो जो सबसे ज़्यादा प्रतिबंधित क्षेत्र होता है। जब नेशनल पार्क पे हम करेंगे डिटेल क्लास इंडिया में तो हम डिटेल में नेशनल पार्क्स के थ्योरी के विषय में बताएंगे। तो उसमें कोर जोन होता है, एक बफर जोन होता है। बफर जोन में क्या होता है, बफर जोन में संरक्षण भी होता है प्लस लोगों का आवागमन भी रहता है। बफर सिस्टम, बफर रहता है वहाँ पे, कि ऐसा नहीं कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्रतिबंधित क्षेत्र नहीं होता है। कोर तो बिल्कुल मानवीय गतिविधियों के लिए प्रतिबंधित क्षेत्र होता है, लेकिन बफर में थोड़ी बहुत गतिविधियों को अलाउ रहता है, तो वो बफर जोन कहलाता है। तो ये जो फोर्थ है वो है आजमगढ़ बफर जोन। उत्तराखंड का एक नेशनल पार्क है जिम कार्बेट नेशनल पार्क, जिसको कहते हैं अब रामगंगा नेशनल पार्क कहते हैं उसको, रामगंगा नदी के निकट है। तो देखिए जिम कार्बेट, जिम कार्बेट या रामगंगा, रामगंगा जो गंगा की सहायक नदी है ये इसी पार्क से होकर गुजरती है, तो इसको रामगंगा राष्ट्रीय पार्क कहा जाता है। अब रामगंगा राष्ट्रीय पार्क, चाहे पुराना नाम इसका जिम कार्बेट है। जिम कार्बेट या रामगंगा राष्ट्रीय पार्क का बफर जोन उत्तराखंड यूपी में ही था ना, तो अभी भी जब ये बॉर्डर बन गया है तो बिजनौर वगैरह डिस्ट्रिक्ट सब उत्तराखंड से टच होते हैं। तो इस राष्ट्रीय पार्क का कुछ हिस्सा उत्तर प्रदेश के बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में वो जिम कार्बेट नेशनल पार्क का बफर जोन है। तो यही हमने आपको बता दिया। तो अब वर्तमान में टोटल संख्या टाइगर रिजर्व्स की यूपी में कितनी है? चार। ये भी नया है, लेटेस्ट है, 2022 का है, 2022 में। ये रानीपुर वाला भी 2022 में ही है और पीलीभीत वाला 2014 में बनाया गया था और दुधवा वाला सबसे पुराना है, उन्नीस सौ सत्तासी अट्ठासी में ये बना था। अभी 2018 में जो जनगणना हुई थी उसमें अब बाघों की संख्या कितनी है? 173 है। 2018 बाघ गणना, बाघ गणना में 173 बाघ हैं, जो अब लगभग 200 हो जाएंगे। तो ये 173 बाघ जो है वो हैं 2018 के अनुसार। तो ये टाइगर रिजर्व्स हैं यूपी में। अब देखिए राष्ट्रीय जलीय जीव, राष्ट्रीय जलीय जीव किसे घोषित किया गया है? मैंने पिछली क्लास में आपको राष्ट्रीय जलीय जीव के विषय में बताया था। जब मैं यूपी की नदियों पर बात कर रहे थे, तो जब हम गंगा रिवर को पढ़ रहे थे तो हमने आपको बताया था कि राष्ट्रीय जलीय जीव है। आप कमेंट करके बताएं कि राष्ट्रीय जलीय जीव, तो अभी हम लिखने ही जा रहे हैं कि डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया गया है। लेकिन प्रश्न हमारा ये है कि गंगा डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया गया है? वर्ष का बताना है आपको, कमेंट करके प्रश्न का जवाब दीजिए। तो उत्तर प्रदेश में क्या इसमें हम पढ़ने वाले हैं राष्ट्रीय जलीय जीव। देखिए, भारत में राष्ट्रीय जलीय जीव को संरक्षित करने के लिए चलाई जा रही है dolphin project. Dolphin project, dolphin project, dolphin project किस लिए है? ये गंगा डॉल्फिन को संरक्षित करने के लिए है। गंगा डॉल्फिन को संरक्षित करने के लिए, संरक्षित, संवर्धित, सब कुछ गंगा डॉल्फिन को संरक्षित करने के लिए। अब ये गंगा डॉल्फिन प्रोजेक्ट के तहत उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट में गंगा डॉल्फिन को संरक्षित किया गया है। तो यूपी के मिर्जापुर एवं सोनभद्र में, सोनभद्र में, मिर्जापुर और सोनभद्र में, क्योंकि गंगा रिवर में ही ये डॉल्फिन पाई जाती है। ये स्वच्छ जल की डॉल्फिन है, खारे पानी में नहीं जिंदा रहती है, तो स्वच्छ जल नदियों में होता है, मीठा पानी जिसको बोलते हैं। तो गंगा डॉल्फिन गंगा नदी में मिर्जापुर और सोनभद्र क्षेत्र में उत्तर प्रदेश में इसके संरक्षण के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं और ये राष्ट्रीय जलीय जीव है। आपको किस प्रश्न का जवाब देना है कि इसको राष्ट्रीय जलीय जीव कब घोषित किया गया? तो यह राष्ट्रीय जलीय जीव के संदर्भ में जो है उत्तर प्रदेश में प्रोजेक्ट है। अब देखिए, एलिफेंट प्रोजेक्ट भी चल रहा है आपका इंडिया में, एलिफेंट यानी हाथियों को सुरक्षित करने के लिए। हाथी उत्तर प्रदेश में कहाँ पाए जाते हैं? उत्तर प्रदेश में हाथी जो है वो तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। हम जब उत्तर प्रदेश का भूगोल पढ़ रहे थे, शुरुआत की क्लास को याद करिए, तो ऊपर जो नेपाल से टच एरिया है, जो उत्तराखंड से टच एरिया है, जो तराई बेल्ट है और जो शिवालिक पहाड़ी के निकट का क्षेत्र है, गिरिपदी क्षेत्र है, वहाँ पर हाथी पाए जाते हैं। तो हाथियों को संरक्षित करने के लिए कौन सा प्रोजेक्ट है? वो है एलिफेंट प्रोजेक्ट। कौन सा? देखिए, ये जो राष्ट्रीय जलीय जीव है, इसके लिए प्लान का आप नाम लिख लीजिए, नेशनल प्लान, एक योजना है national plan for conservation, conservation of aquatic ecosystem. ये जो है केंद्र और राज्य की संयुक्त योजना है, ये केंद्र और राज्य, और ये सत्तर अनुपात तीस सहयोग से चलाई जा रही है, यानी सत्तर परसेंट केंद्र सरकार का सहयोग है इसमें और तीस परसेंट राज्य सरकार का सहयोग है इस योजना में। National plan for conservation of aquatic ecosystem, जो आपका ये गंगा में जलीय इकोसिस्टम है उसको संरक्षित करने के लिए इसमें डॉल्फिन को संरक्षित किया जाता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें सत्तर परसेंट खर्चा वहन करती है और तीस परसेंट सहयोग इसका राज्य सरकार का यानी यूपी का रहता है इसमें।
अब हम बताने जा रहे थे प्रोजेक्ट एलिफेंट। देखिए प्रोजेक्ट एलिफेंट जो पूरे देश में चल रहा है, प्रोजेक्ट एलिफेंट कब स्टार्ट किया गया? 1992 में। प्रश्न बहुत पूछा जाता है प्रोजेक्ट एलिफेंट कब से चल रहा है, तो उन्नीस सौ बानवे से चल रहा है। प्रोजेक्ट एलिफेंट उन्नीस सौ बानवे के तहत जो है यूपी में जो है शिवालिक जो गिरिपदीय क्षेत्र है, शिवालिक गिरिपदीय क्षेत्र, देखो ये भ्रम में न रहिएगा कि शिवालिक पहाड़ियाँ उत्तर प्रदेश में है। शिवालिक पहाड़ियों का जो निचला क्षेत्र है वो यूपी में है, यानी गिरिपदीय क्षेत्र, पर्वत का पदीय क्षेत्र जो है वो यूपी में पड़ता है। शिवालिक गिरिपदीय क्षेत्र एवं तराई क्षेत्र, जो उससे लगा हुआ क्षेत्र होता है वो तराई क्षेत्र होता है। तराई क्षेत्र में जो है वो हाथियों के संरक्षण के लिए एलिफेंट रिजर्व बनाए गए हैं, एलिफेंट रिजर्व स्थापित किए गए 2009 में स्थापित किए गए हैं यूपी में। अभी अगर 2017 में हाथियों की गणना की गई थी तो 223 हाथी हैं। 2017 गणना कितने हैं? टू थ्री दो सौ, दो सौ तेईस नहीं, दो सौ बत्तीस, हाँ दो सौ बत्तीस, टू थ्री टू, दो सौ बत्तीस हाथी हैं यूपी में। तो ये है फैक्ट हाथियों का। तो हमने देखा टाइगर रिजर्व देखे, हमने देखा कि राष्ट्रीय जलीय जीव के लिए क्या यूपी में प्रयास चल रहा है, national plan for conservation of aquatic ecosystem चलाया जा रहा है जो गवर्नमेंट मिल के चला रही है। प्रोजेक्ट एलिफेंट के तहत जो है हाथियों को संरक्षित किया गया है, हाथियों की संख्या बढ़ाने के लिए, उनको सुरक्षित करने के लिए। अब देखिए कुछ और चीज़ें आपको जाननी है, वो क्या हैं? अब जानना है कि उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से जू हैं, चिड़ियाघर हैं। देखिए जो चिड़ियाघर होते हैं वो दो टाइप के होते हैं, छोटे चिड़ियाघर और बड़े चिड़ियाघर, और इनको मान्यता दी जाती है चिड़ियाघर के रूप में। तो वो जो मान्यता प्राप्त चिड़ियाघर हैं उनकी संख्या यूपी में क्या है और वो कहाँ कहाँ पर स्थापित हैं, वो आपको जानना है। चिड़ियाघर, इसके लिए जो है केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण है जो मान्यता देता है और वही इसकी देखभाल करता है। केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण, देश में जितने भी चिड़ियाघर हैं उनकी देखभाल रखरखाव कौन करता है? वो करता है केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण, वही मान्यता देता है। तीन चिड़ियाघर बड़े हैं, एक लखनऊ में है, एक कानपुर में है, एक गोरखपुर में है। उनके नाम अभी हम आपको बताएंगे। और पांच चिड़ियाघर हैं छोटे, यानी मिनी चिड़ियाघर, मिनी जू आप कह सकते हो। और एक बचाव केंद्र है, बचाव केंद्र भालू के लिए है, भालू बचाव केंद्र। तो टोटल कितने हो जाएंगे? नौ। वो नौ के नाम स्थान आपको याद रखने हैं जो यूपी में हैं। वो कौन कौन से हैं? देखिए सबसे पहले तीन बड़े चिड़ियाघर हैं, तीन बड़े मान्यता प्राप्त चिड़ियाघर हैं। कौन कौन से हैं तीन बड़े? एक है देखिए जो लखनऊ में है, उसका नाम है नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान और जूलॉजिकल गार्डन। इसका नाम क्या है? नवाब नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान उद्यान जूलॉजिकल गार्डन। ये अवध के नवाब थे, नवाब वाजिद अली शाह, उन्हीं के नाम पर कर दिया गया। पहले इसको लखनऊ चिड़ियाघर कहा जाता था, अब नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान जूलॉजिकल गार्डन। ये कहाँ है? राजधानी लखनऊ में है, लखनऊ। यहाँ एक अजायब घर भी है और यहाँ पे एक जहाज़ भी रखा गया है। तो लखनऊ में है ये। और यहाँ पे एक तितली तितली संरक्षण केंद्र भी बनाया गया, यानी तितली पार्क भी यहाँ पर बनाया गया है। तो आप लिख लें, यहाँ एक तितली पार्क भी है। इसी में तितलियों के संवर्धन के लिए इसमें एक तितली पार्क भी है। आपसे पूछा जा सकता है कि तितलियों के संरक्षण और संवर्धन के लिए पार्क कहाँ है, तो वो पार्क जो है वो लखनऊ चिड़ियाघर में ही है, तितली पार्क। कानपुर में भी है एक तितली पार्क, उसी कानपुर चिड़ियाघर में। तो नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान ये लखनऊ चिड़ियाघर है, लखनऊ में है। यहाँ तितली पार्क भी है। ये मान्यता प्राप्त एक बड़ा चिड़ियाघर है। दूसरा चिड़ियाघर जो है वो है कानपुर प्राणी उद्यान, कानपुर प्राणी उद्यान। और ये कहाँ है? ये कानपुर में है। और यहाँ भी तितली पार्क है, यहाँ भी जो है वो तितली पार्क है। तो दो जगह तितली पार्क हैं ये तितली के लिए स्पेशली। और तीसरा जो मान्यता प्राप्त बड़ा चिड़ियाघर है वो गोरखपुर में है। गोरखपुर के एक शहीद हुए, शहीद अशफाक उल्ला खां। जब आप मॉडर्न हिस्ट्री को पढ़ते हैं तो क्रांतिकारी आंदोलन में शहीद अशफाक उल्ला खां का नाम आप पढ़ते हैं। इनके विषय में क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं आपको जानना चाहिए। तो उन्हीं के नाम पे गोरखपुर में एक प्राणी उद्यान है, शहीद शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान। और इसकी लोकेशन क्या है? इसकी लोकेशन है गोरखपुर। मैप पे आपको हम बता देंगे लास्ट में भी कहाँ पे कौन से हैं। शहीद अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान गोरखपुर। तो ये तीन हैं जो मान्यता प्राप्त लार्ज जू हैं, ये बड़े। अब पांच हैं छोटे, वो पांच छोटे मान्यता प्राप्त चिड़ियाघर हैं, पांच छोटे, इनको कहते हैं मिनी जू, छोटे चिड़ियाघर। ये भी जो है केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण के अंतर्गत आते हैं पांच। इसमें पहला है शेर प्रजनन केंद्र एवं मल्टीपल सफारी पार्क। शेर प्रजनन केंद्र एवं मल्टीपल सफारी पार्क इटावा, इटावा। देखिए इंग्लैंड में एक सफारी पार्क है, लांग लीट सफारी पार्क, तो उसी की तर्ज पर यानी उससे प्रेरित होकर के ये पार्क बनाया गया है सफारी पार्क। ये कहाँ से प्रेरित है? ये इंग्लैंड से प्रेरित है। इंग्लैंड के लॉन्गलीट सफारी पार्क से प्रेरित है। देखिए कई सफारी पार्क जो हैं वो इंडिया में बन रहे हैं, अभी हम चर्चा करेंगे। तो इंग्लैंड के लॉन्गलीट सफारी पार्क से प्रेरित होकर के ये पहला सफारी पार्क बनाया गया, शेर प्रजनन केंद्र एवं मल्टीपल सफारी पार्क इटावा। ये विशेषतः जो है एशियाई शेरों के लिए है, यह मुख्यतः एशियाई शेरों के लिए है, एशियाई शेरों के लिए। तो एक ये है। दूसरा है दो हिरणों के लिए उद्यान है। देखिए नवाबगंज हिरण उद्यान, नवाबगंज पक्षी विहार भी है, नवाबगंज में हिरण उद्यान भी है, नवाबगंज हिरण उद्यान। और ये कहाँ है? उन्नाव में, उन्नाव डिस्ट्रिक्ट में। नवाबगंज में एक पक्षी विहार भी है, नवाबगंज पक्षी विहार, वो भी उन्नाव में है। और तीसरा जो है एक और है हिरण उद्यान, वो सारनाथ वाराणसी में, तो उसका नाम है सारनाथ हिरण उद्यान। सभी पूछे गए, सभी इंपॉर्टेंट हैं। वाराणसी, ये कौन सा हो गया? सारनाथ हिरण उद्यान, ये हिरण के लिए है स्पेशली। फोर्थ नंबर पे एक है वन प्राणी उद्यान, वन प्राणी उद्यान, और ये संयुक्त रूप से कहाँ है? ये वन प्राणी उद्यान जो है वो है भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान में, पशु चिकित्सा IVRI, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान IVRI, यह है इज्जत नगर बरेली में, यह है बरेली, इज्जत नगर बरेली में यह है वन प्राणी उद्यान भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान IVRI Bareilly में। और एक फिफ्थ नंबर पे आपको जो छोटा चिड़ियाघर है वो जानना है, विनोद वन लघु चिड़ियाघर, विनोद वन लघु चिड़ियाघर, ये गोरखपुर में है। ये कहाँ है? गोरखपुर। तो ये हैं पांच छोटे चिड़ियाघर। अब एक हमने आपको बताया था, एक है बचाव केंद्र, वो भालू के लिए है, भालू बचाव केंद्र, तो तब टोटल नौ हो जाएंगे। तो एक आप नोट कर लें, भालू बचाव केंद्र आगरा में है, एक बचाव केंद्र और वो है भालू बचाव केंद्र, ये भी चिड़ियाघर कैटेगरी में आता है और ये है आगरा। तो टोटल जो है वो कितने हैं? टोटल नौ चिड़ियाघर हो गए। मान्यता प्राप्त चिड़ियाघर जो है वो टोटल नौ है, तीन बड़े पांच छोटे, आठ हो गए और एक है बचाव केंद्र। तो बचाव केंद्र मिला के ये भी चिड़ियाघर कैटेगरी में ही है। बचाव केंद्र मतलब स्पेशली भालू को बचाने के लिए, संरक्षित करने के लिए बनाया गया है। तो ये नौ चिड़ियाघर हो जाते हैं।
पहले शुरुआत में आप देखते थे कि इन सब पशुओं को जो है सर्कस वगैरह में रख करके हाथी, शेर, हिरण ये सब जो है दिखाने के लिए, भालू वगैरह को दिखाने के लिए सर्कस में होते थे। और मदारी लोग भी होते थे कुछ जो भालू वगैरह को लेके गांव-गांव जाते थे तमाशा दिखाने के लिए, लोगों का मनोरंजन करने के लिए। तो अब इस सब चीज़ पे प्रतिबंध है। अब इन सब वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत जो है अब इन वन्य जीवों को लेकर के आप इस तरीके से उनको टॉर्चर नहीं कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों पर रोक लगाई गई है सुरक्षा के दृष्टिकोण से। तो नवाब वाजिद अली शाह, कानपुर प्राणी और शाहिद अशफाक उल्ला खां, अशफाक उल्ला खां प्राणी उद्यान, ये तीन बड़े जरूर आपको याद रखने हैं और ये छोटे वाले भी। अब देखिए दो नाइट सफारी भी बन रहे हैं। जैसे हमने बताया था कि ये, ये उत्तर प्रदेश का जो है पहला सफारी पार्क है इटावा में, तैयार है, रेडी। दो प्रस्तावित बन रहे हैं, काम चल रहा है नाइट सफारी। तो नाइट सफारी पार्क एक बन रहा है लखनऊ में ही कुकरैल में, वहाँ पर कुकरैल वन क्षेत्र है पूरा, वहाँ पे डेवलप किया जा रहा है नाइट सफारी पार्क। तो नाइट सफारी पार्क दो जगह बन रहे हैं। नाइट सफारी पार्क एक बन रहा है कुकरैल लखनऊ में, कुकरैल, यहाँ पे कुकरैल नदी बहती है, कुकरैल वन क्षेत्र लखनऊ में, ये भी 2022 में प्रस्तावित किया गया, बन रहा है। और दूसरा बन रहा है नोएडा में, नोएडा। तो दो जगह जो है नाइट सफारी पार्क बन रहे हैं। 2022 में ये सब प्रस्तावित किए गए हैं, निर्माणाधीन है ये नाइट सफारी पार्क। तो ये चिड़ियाघर हो गए। तो ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं नए वाले, कुकरैल वन क्षेत्र में जो बन रहा है नाइट सफारी पार्क और एक नोएडा, नोएडा एक्चुअली ग्रेटर नोएडा में लिखें, ग्रेटर नोएडा में दो, ये भी आप जरूर याद रखेंगे जो प्रस्तावित हैं, बन रहे हैं। अच्छा, यूपी का अगर आपसे बात कर ली जाए कि यूपी का राजकीय पशु कौन सा है, तो आपका क्या उत्तर होगा? यूपी का राजकीय पशु कौन है? राजकीय पशु बारह सिंघा, एक प्रकार का ये हिरन होता है जिसकी सींग होती हैं बारह, इस तरीके की, उस पर ऐसे ब्रांच ब्रांच करके बारह सींगें होती हैं इसमें, तो उसको बारह सिंघा कहा जाता है। ये है राजकीय पशु कहाँ का? यूपी का। यूपी का राजकीय पशु बारह सिंघा है। अच्छा, राजकीय पक्षी कौन सा है? राजकीय पक्षी वो है सारस, सारस, सारस या क्रौंच, इसको क्रौंच भी बोलते हैं, क्रौंच। अब देखिए, पशुओं को और पक्षियों को लोगों में जागरूकता फैलाने के लिए, पशुओं के प्रति और पक्षियों के प्रति एक पशुओं के लिए एक सप्ताह, जागरूकता सप्ताह मनाया जाता है, वो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में, यानी कि एक अक्टूबर से सात अक्टूबर के बीच में वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह मनाया जाता है। देखिए, एक अक्टूबर से सात अक्टूबर या फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर कह सकते हैं। तो ये है वन्य प्राणी, वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह, ये भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, मनाया जाता है। और दिसंबर के फर्स्ट वीक में, दिसंबर के प्रथम सप्ताह में, यानी एक दिसंबर से सात सप्ताह मनाया जाता है वर्ल्ड फेस्टिवल, फेस्टिवल। तो कुछ फैक्ट आप दो तीन याद रखेंगे। आपसे पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड बर्ड फेस्टिवल, बर्ड यानी चिड़िया, बर्ड फेस्टिवल यानी कि पक्षी त्यौहार, पक्षियों का त्यौहार कब मनाया जाता है? दिसंबर के फर्स्ट वीक में अभी मनाया गया। और वन्य प्राणी सुरक्षा सप्ताह कब मनाया जाता है? एक अक्टूबर से सात अक्टूबर। तो कुछ फैक्चुअल चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं आपसे। राजकीय पशु, राजकीय पक्षी, देखिए उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह पर भी मछली का सिंबल है, ये भी तो वन्य जीव से रिलेटेड है। तो जीव जंतुओं से काफ़ी चीज़ें जो हैं वो जुड़ी रहती हैं हमेशा से ही। जीवन यापन में भी जीव जंतुओं का योगदान है। शुरुआत से ही आपको पता है कि मनुष्य पहले शिकार किया करता था, तो शिकार में भी पशुओं का सहयोग लेता था, यानी जो पशु उसे शिकार में मदद करें तो उनको वो पालना शुरू किया। इसी तरीके से पशुपालन स्टार्ट हुआ और बाद में जब वो पशुपालक बन गया तो उसने जो है पशुओं से बहुत सारी चीज़ें प्राप्त करना शुरू की, दूध वगैरह प्राप्त करना शुरू किया, मांस भी पशुओं से प्राप्त किया। और बाद में वो कृषि कार्य से जब कृषि करने लगा तो कृषि पर निर्भर हुआ। तो पशुओं से बहुत पुराना नाता है, शुरुआत से ही, पाषाण काल से ही। देखिए कुछ और योजनाएं जो यूपी में चलाई जा रही हैं जो आपको जाननी है वो आप देखें। हमने बताया राजकीय पक्षी सारस है, तो सारस के संरक्षण के लिए भी योजनाएं चलाई जा रही हैं। कुछ एक दो योजनाएं आप जानें जो इम्पोर्टेंट हैं, आपके एग्जाम में पूछी जा सकती हैं, वो आप देखें। जैसे देखिए एक है लुप्त प्राय जो वन्य जीव हैं उनका प्रजनन केंद्र। देखिए एक योजना है लुप्त प्राय, लुप्त प्राय प्रजातियों के प्रजनन केंद्र। लुप्त प्राय प्रजातियां यानी जिनकी जनसंख्या कम हो रही है, जो ख़त्म होने की तरफ हैं। आप बताएं कि जो संकटग्रस्त जातियां होती हैं उनका डाटा किस पुस्तक में रखा जाता है, उस पुस्तक का क्या नाम है? बहुत कॉमन क्वेश्चन है। जो लिस्ट होती है जिसमें संकटग्रस्त प्रजातियों की सूची रखी जाती है, उस पुस्तक को क्या कहते हैं? लुप्त प्राय प्रजातियों का प्रजनन केंद्र यूपी में स्थापित किया गया है और वो स्थापित किया गया है लखनऊ में। और लखनऊ में कहाँ? कुकरैल में। तो लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए प्रजनन केंद्र कहाँ बनाया गया है? ये बनाया गया है कुकरैल, लखनऊ में। वही कुकरैल जहाँ पे हमने भी आपको बताया कि वहाँ पे नाइट सफारी बनाया जा रहा है। तो कुकरैल लखनऊ में ही लुप्त प्राय प्रजातियों के लिए प्रजनन केंद्र स्थापित किया गया है। और ये स्पेशली हिरन और उदबलाव आदि जीवों के लिए है। यहाँ पे हिरन, उदविलाव आदि का प्रजनन केंद्र है ये। इनकी जनसंख्या को बढ़ाने के लिए जो है प्रजनन केंद्र बनाया गया है लुप्तप्राय प्रजातियों के लिए। तो एक ये आपको याद रखना है। दूसरा क्या है? कछुआ पुनर्वास योजना। कछुआ पुनर्वास योजना, ये योजना क्या है? कछुआ, देखिए कछुआ जो है वो जल को शुद्ध, गंगा वगैरह, जैसे गंगा नदी है, गंगा नदी में कछुआ छोड़े जाते हैं और कछुआ जो है वो जल को शुद्ध करने में सहयोग है। कछुआ जो मांसाहारी कछुआ, स्पेशली एक मांसाहारी कछुआ के पुनर्वास की योजना है। इसमें सारनाथ में ये बनाया गया है, सारनाथ में कछुआ पुनर्वास केंद्र बनाया गया है और चंबल और मिर्ज़ापुर क्षेत्रों से कछुआ के जो है अंडे लाए जाते हैं, उनको कछुआ पुनर्वास केंद्र में जो है डेवलप किया जाता है। उनसे जब बच्चे बनते हैं और उन बच्चों को गंगा नदी में छोड़ दिया जाता है ताकि कछुआ जो है बढ़ सकें गंगा नदी में। तो कछुआ पुनर्वास योजना ये किसके लिए है? ये कछुआ के लिए है, मांसाहारी कछुआ के लिए, मांसाहारी कछुआ के पुनर्वास। पुनर्वास का मतलब एक फिर से उनको बसाने के लिए के लिए। तो यहाँ पे ये कहाँ बनाया गया है? सारनाथ वाराणसी में। सारनाथ वाराणसी में क्या है? कछुआ पुनर्वास केंद्र बनाया गया है। चंबल और मैनपुरी क्षेत्र से, शायद मैंने भी आपको मिर्ज़ापुर बोल दिया था, मैनपुरी क्षेत्र से, चंबल और मैनपुरी क्षेत्र से। तो सारनाथ वाराणसी में क्या है? यहाँ पर बनाया गया है कछुआ पुनर्वास केंद्र। पूछा जा सकता है कछुआ पुनर्वास केंद्र उत्तर प्रदेश में कहाँ है? और यहाँ पे चंबल से, चंबल एवं मैनपुरी क्षेत्र से, मैनपुरी से कछुआ के अंडे लाए जाते हैं। कछुआ के अंडे लाकर बच्चे, जब उनसे बच्चे बन जाते हैं, गंगा में छोड़े जाते हैं। तभी तो पुनर्वास हुआ, गंगा में छोड़े जाते हैं, छोड़े जाते हैं। तो ये कछुआ पुनर्वास केंद्र कछुआ के लिए स्पेशली है। कछुआ गंगा नदी को स्वच्छ करने में सहयोग करता है। गंगा एक्शन प्लान के तहत ये कार्यक्रम चलाया जाता है, गंगा एक्शन प्लान। अब देखिए एक है राष्ट्रीय चंबल वन्य विहार योजना, राष्ट्रीय चंबल वन्य विहार योजना, राष्ट्रीय चंबल वन्य विहार योजना।
ये जो ये है, ये भारत सरकार और राज्य सरकार के संयुक्त कार्यक्रम है ये, इसलिए इसका नाम है राष्ट्रीय चंबल वन विहार योजना। देखिए ये जो है यूपी, राजस्थान और एमपी, ये तीन प्रदेशों में है ये योजना, राष्ट्रीय चंबल वन विहार योजना, यूपी, राजस्थान और एमपी, क्योंकि ये तीन प्रदेशों से रिलेटेड है। एक नदी चंबल नदी, चंबल नदी मध्य प्रदेश, राजस्थान और उत्तर प्रदेश से रिलेटेड है। मध्य प्रदेश से निकलती है, राजस्थान होते हुए उत्तर प्रदेश में आती है, तो तीनों प्रदेशों का इसमें सिस्टम है। और इसकी जो घाटी है, चंबल नदी घाटी को घड़ियालों और मगरमच्छों के जो है बिहार के रूप में जो है डेवलप किया गया है, जिसमें किसके लिए ये योजना जो है वो चंबल नदी घाटी को राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव विहार घोषित किया गया है। राष्ट्रीय चंबल राष्ट्रीय चंबल वन्य जीव विहार बनाया गया है। और ये किससे रिलेटेड है? ये घड़ियाल, चंबल के घड़ियाल बहुत फेमस हैं, घड़ियाल लोग वहाँ देखने जाते हैं। घड़ियाल और मगरमच्छ, मगरमच्छों के लिए ये योजना है। किसके लिए? घड़ियाल और मगरमच्छों के लिए। किस नदी में? चंबल नदी में। और ये किन तीन प्रदेशों की योजना है? ये यूपी, एमपी और राजस्थान की परियोजना है, योजना है। और इसमें भारत सरकार का भी सहयोग है, यानी केंद्र और राज्य मिल करके करते हैं। ये चंबल नदी घड़ियाल के लिए फेमस है, चंबल नदी याद रखिएगा, मगरमच्छ और चंबल के लिए ये योजना है। तो कछुआ पुनर्वास केंद्र कहाँ है? सारनाथ में है। लुप्त प्राय प्रजातियों का प्रजनन केंद्र कहाँ है? कुकरैल में है। और चंबल वन्य जीव विहार कहाँ है? वो चंबल नदी में है, चंबल नदी में है। और एलिफेंट के लिए हमने बता ही दिया है पीछे, एलिफेंट प्रोजेक्ट उन्नीस सौ बानवे के तहत जो है गिरपदी क्षेत्रों और तराई क्षेत्र में उत्तर प्रदेश में एलिफेंट रिजर्व बनाए गए हैं। शायद वहाँ पर हमने जिले का नाम नहीं बताया, तो सहारनपुर और बिजनौर जिला आप लिख लीजिएगा। पिछली वाली स्लाइड में अभी हमने एलिफेंट प्रोजेक्ट आपको बताया। तो एलिफेंट प्रोजेक्ट जो है वो एलिफेंट यूपी में हमने कहा बताया, तराई क्षेत्र में। तो तराई क्षेत्र में स्पेशली रिजर्व जो बनाए गए हैं एलिफेंट के लिए उन्नीस सौ बानवे एलिफेंट प्रोजेक्ट के तहत, वो बिजनौर और सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट में बनाए गए हैं। तो बिजनौर और सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट वहाँ पे लिख लीजिएगा, शायद अगर बता दिया था तो कोई बात नहीं, अगर नहीं बताया था तो नोट कर लीजिएगा। तो इतना ये आपको जानना है उत्तर प्रदेश में वन्य जीवों के विषय में। इसके अलावा देखिए सारस के संरक्षण के लिए चलाया जा रहा है। हमने बताया ना कि सारस, सारस राष्ट्रीय वो राजकीय पक्षी है, तो सारस के लिए एक चलाया जा रहा है, राज्य पक्षी है सारस, तो इसके लिए संरक्षण योजना चलाई जा रही है, क्योंकि सारस बहुत कम बचे हैं विश्व में, और जो बचे भी हैं विश्व में उसमें ज़्यादातर उत्तर प्रदेश में पाए जाते हैं। तो इसीलिए सारस के संरक्षण के लिए उत्तर प्रदेश में योजना चलाई जा रही है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने उत्तर प्रदेश में वन्य जीवों के विषय में जाना। यहाँ पर हमने सिर्फ जो है राष्ट्रीय park, tiger reserves, elephant project और ये सब हमने जाने, चिड़ियाघर जाने। अब हम उत्तर प्रदेश में दो चीज़ें और जानेंगे। उत्तर प्रदेश में हम जानेंगे कौन-कौन से पक्षी विहार हैं और कौन-कौन से वन्य जीव विहार हैं। तो अभी उत्तर प्रदेश की साइट पे वन्य जीव विहार और पक्षी विहार की जो संख्या दिखाई गई उसमें बहुत सा मिक्सअप भी है। कुछ वन्य जीव विहार पक्षी विहार भी हैं और कुछ पक्षी विहार वन्य जीव, यानी मिक्सअप है। इसीलिए उसको लिस्ट को अलग-अलग कैटेगराइज करने से कंफ्यूजन पैदा होता है। तो हम एक ही में देखेंगे, ज़्यादातर कोशिश करेंगे कि जो पक्षी विहार हैं वो अलग और वन्य जीव विहार अलग हम देखेंगे। दो आ, इसके बाद जो दो क्लास होंगी वो मैप पर होंगी, बिना फेस के मैप पर हम आपको चिन्हित करके पक्षी विहार और वन्य जीव विहार की लिस्ट तैयार करवा देंगे, क्योंकि वो डिस्ट्रिक्ट वाइज आपको याद रखनी है। उसमें और कोई विशेष पॉइंट नहीं याद रखने हैं, सिर्फ आपको पक्षी विहार का नाम और वो किस ज़िले में है, कहाँ पे है, और वन्य जीव विहार जो उत्तर प्रदेश में है वो लगभग दोनों की संख्या 10 से ज़्यादा है, यानी 10 पक्षी विहार प्लस हैं और 10 से अधिक वन्य जीव विहार भी हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और बेहतर क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।